और मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बताने जा रहे हैं polystyrene यानी polystyrene, इसको बोलते हैं polystyrene, जिसका formula क्या होता है? Formula polystyrene formula C eight H eight whole N. यह polystyrene होता है क्या है? इस, इसमें एक plastic की तरह gun होता है जिसको किसी भी रंग में बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए एल्युमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में एथिलीन को बेंजीन के साथ यदि गर्म करेंगे या प्रतिक्रिया करेंगे या reaction कराएंगे तब हमें polystyrene प्राप्त होगा। इस प्रकार से हमें polystyrene बनता है। reaction क्या बोलते हैं इसका? देखो abhikriya, जब एथिलीन को बेंजीन के साथ सी सिक्स एच सिक्स ये बेंजीन हुआ, aluminium chloride A L C L three, aluminium chloride की उपस्थिति में गर्म करेंगे तो क्या बनेगा? C eight H eight whole N. इसका structure देखो कैसे बनता है। सी सी के बाद डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, यहाँ भी सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर यहाँ डबल बॉन्ड, फिर इसके बीच सिंगल बॉन्ड। अब देखो यहाँ भी इधर एच, इधर भी एच, इधर भी हाइड्रोजन, इधर भी हाइड्रोजन और यहाँ भी हाइड्रोजन। यहाँ देखो एक सी इधर, एक सी इधर, इधर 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 घेर दो, यहाँ एच, यहाँ भी एच, अर्थात हाइड्रोजन, ये भी हाइड्रोजन घेर दिया एन, यानी कि एन बहुलक हुआ। तो इस टाइप से क्या ये बनेगा? ये polystyrene, polystyrene ka structure है। तो ये reaction में क्या किए, एथिलीन को बेंजीन के साथ एल्युमिनियम क्लोराइड को उपस्थिति में गर्म किए तो हमको polystyrene प्राप्त हुआ। अब polystyrene का देखो, इसका I, I U P A C code क्या है? I U P A C name बोलो या कोड बोलो, इसको तुम बोल सकता है पोली, क्या बोल सकता है इसको? पोली, कोस्ट शुरू करो, कोस्ट शुरू करो, one phenyl, one phenyl ethene होता है, phenyl ethene, P H E N Y L, phenyl ethene, ठीक। उसके बाद क्या दो, वन टू डाई एल, इसे घेर दो। यह है I U P A C name. और इसका classification किस वर्गीकरण में रखा गया इसको? classification में पॉलीमर में, पॉलीमर ग्रुप में इसको रखा, रखा जाता है। और इसका melting point कितना होता है? melting point मतलब द्रवणांक, इसका होता है 240 डिग्री सेंटीग्रेड और चार सौ चौंसठ डिग्री फारेनहाइट और 513 केल्विन होता है। ये हुआ इसका melting point, यानी कि द्रवणांक बिंदु, द्रवण बिंदु। और इसका thermal conductivity, thermal conductivity, इसका thermal conductivity होता है कि जीरो दशमलव जीरो थ्री थ्री डब्लू बटे एम के, जीरो दशमलव जीरो थ्री थ्री डब्लू बटे कोस में दे दो एम इंटू के। उसके बाद इसका जो है सोल्यूबिलिटी in water, लिखो सोल्यूबिलिटी in water, यानी पानी में क्या है, विलय है कि वो विलय है, तो इसको बोल सकते हैं insoluble, यानी अविलय है, insoluble अविलय है। इसका डेंस और ये इसका density कितना होता है, जीरो दशमलव नाइन सिक्स से लेकर वन दशमलव जीरो फाइव ग्राम पर सी एम क्यू। इसका density देखो, density, density इसका लिख सकता है तुम जीरो दशमलव नाइन सिक्स बटा वन दशमलव जीरो फाइव ग्राम पर सी एम क्यू, ये इसका घनत्व होता है। इस टाइप से ये polystyrene का ये पूरा IUPAC name, classification, melting point, thermal conductivity, solubility और density ये इतना होता है। यह संश्लेषित, यह संश्लेषित aromatic हाइड्रोकार्बन है, यह संश्लेषित हाइड्रोकार्बन का बहुलक है जो कि aromatic है, और ये स्टायरीन नामक मोनोमर, मोनोमर है। यह स्टायरीन नामक क्या है, मोनोमर। सीधा लिख सकता है, यह संश्लेषित, संश्लेषित aromatic हाइड्रोकार्बन का बहुलक है जो कि स्टायरीन नामक मोनोमर से बनाया जाता है। इसका गुण देखो, इतना बता दिए गुण, इसका उपयोग है देखो, एक गुण यहाँ भी देखो, यह जो है कितना बेरासी डिग्री ताप को सह सकता है। लिख दो यहाँ बेरासी डिग्री, यानी कि बेरासी डिग्री सेंटीग्रेड को बयासी डिग्री सेंटीग्रेड ताप को सह सकता है, सह लेगा, यानी कि उससे ज़्यादा होगा तो वो क्या होगा, पिघल जाएगा। और नमी को सोखने की क्षमता नहीं होता है, नमी को सोखने की क्षमता नहीं होता। और तीन में देखो, तीन में क्या होता है, किसी भी रंग में बनाया जाता है, इसको किसी भी रंग में बना सकता है polystyrene को। किसी भी रंग में ये क्या कर सकते हैं तुम, बना सकते हैं, या कास्टिंग आसानी से कर सकता है, जैसे उसको बनाना, जिस टाइप से, जिस रूप में देना हो आसानी से कर सकते हैं। कास्टिंग आसानी से कर सकता है, आसानी से कर सकता है कास्टिंग। और polystyrene को मोल्डिंग और एक्सट्रूजन कर सकते हो, मोल्डिंग मोड़ भी सकते हैं, एक्सट्रूजन मीन्स उसको पूरा तरह से एक तरह से गोल भी बना सकते हैं, एक्सट्रूजन भी कर सकते हैं। इसका उपयोग किस में किया जाता है, उपयोग में देखो, अगर उपयोग बोले क्या क्या चीज में polystyrene का उपयोग होता है बोलो तो, रेडियो का पार्ट, रेडियो पार्ट, khilona, bartan, bartan, battery box packing, battery box packing करने में, उसके बाद आवृत्ति वृद्धि चार्ट बनाने में और कठोर ट्रे बनाने में। इसको लिखो आवृत्ति चार्ट और कठोर ट्रे बनाने में polystyrene का उपयोग किया जाता है। इस टाइप से हम लोग polystyrene के बा-, बारे में हम जान गए, इसलिए हम लोग चैनल, इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।